Hey guys, welcome to Vedemy. स्वागत है आपका Vedemy के इस यूट्यूब चैनल पे। होप कि आप सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रखे होंगे। आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं आपसे एक पीएचडी एडमिशन के बारे में, जो कि है from ICMR National Institute for Research in Reproductive and Child Health, जो कि सिचुएटेड है मुंबई में। कहाँ पे? ICMR National Institute for Research in Reproductive and Child Health. अब इसमें बात और डिटेल्स में बात करने से पहले मैं एक समरी दे दे रहा हूं आपको, क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कितनी फेलोशिप वगैरह मिलेगी कि नहीं। तो इसमें सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें, इसमें जो भी students MSc life science masters कर रखा है लाइफ साइंस के किसी भी स्ट्रीम में, किसमें एमएससी कर रख या एमटेक जो भी मास्टर डिग्री है आपके पास लाइफ साइंस स्ट्रीम में, तो उसके लिए eligible है। लाइफ साइंस स्ट्रीम में आप इसके eligible हैं। साथ साथ मास्टर्स में आपके पास 55% होने चाहिए और जो S C S T reservation category students है उस उनके लिए 5% का रिलैक्सेशन है। अब इसमें बात कर लेते हैं फेलोशिप की, जो कि मेन क्राइटेरिया यहाँ पे। सबसे पहले इसमें तो उन्होंने बोला कि जो जेआरएफ स्टूडेंट्स है, जो जेआरएफ क्वालिफाइड है, वो अपनी जो फंडिंग एजेंसी है CSIR DBT ICMR, वहां से वो फेलोशिप वहां से अवेल कर सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं जिनके पास फेलोशिप नहीं है, जो कि कौन कौन है इसमें, इस कैटेगरी में कौन कौन स्टूडेंट आ जाते हैं। एलएस के स्टूडेंट्स जो CSR LS qualified हैं, या फिर डीबीटी के सेकंड कैटेगरी के स्टूडेंट्स, सेकंड कैटेगरी जो प्रोजेक्ट की कैटेगरी आती है, या फिर जो GATE क्वालिफाइड है, GATE बीटी एक्सएम क्वालिफाइड है, उनके लिए बोला गया है कि इसमें जो इंस्टीट्यूट है कोर्स वर्क, ध्यान रखिएगा, कोर्स वर्क कंप्लीट होने के बाद दो साल तक ये 8000 फेलोशिप देंगे। ध्यान रखिएगा, फॉर एग्जांपल अगर आपका फर्स्ट ईयर तक कोर्स वर्क चल रहा है तो उसमें कोई फेलोशिप नहीं मिलेगी, उसके बाद आप टू इयर्स तक 8000 फेलोशिप मिलेगी, बस दो ईयर तक फेलोशिप मिलेगी GATE क्वालिफाइड या एलएस क्वालिफाइड स्टूडेंट्स के लिए। इसमें इन्होंने लिख रखा है कि फिर वो चाहेंगे कि इंकरेज करेंगे कि आप एग्जाम क्वालिफाई करके आपकी फेलोशिप आगे कंटिन्यू करें। इसमें ये कोई मतलब नहीं कि आपकी पीएचडी कब तक चलेगी, फेलोशिप सिर्फ दो ईयर्स तक चलेगी, वो भी कोर्स वर्क कंप्लीट होने के बाद। चलिए बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में। तो इन्होंने काफी डिटेल्स दे रखी है, इसमें बात कर लेते हैं किस किस एरिया में आप यहाँ पे पीएचडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं आप, osteoporosis, genetic disorder, stem cell biology, reproductive toxicology, child health, reproductive cancers, इन सब एरिया में आप यहाँ पे पीएचडी कर सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। जैसा कि मैंने पहले ही बता रखा है आपके लोग, कैंडिडेट्स हुआ सबसे पहले इंडियन सिटीजन जो है, पीजी डिग्री है किसी भी ब्रांच में लाइफ साइंस में, like biochemistry, biotech, microbiology, zoology, bioinformatics, biophysics, साथ ही साथ फिफ्टी फाइव परसेंट आपका जो क्वालिफाइंग परसेंटेज है। और इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट, ये तो पहली एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो गई। सेकंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में ये बोल रहे हैं कि इसमें से कोई भी एक एग्जाम क्वालिफाई होना चाहिए। कौन सा? पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट पीईटी, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई कंडक्ट कराता है, या तो आप क्वालिफाई हो, या फिर आप UGC NET, JRF, LS, GATE किसमें लाइफ साइंस या बायोटेक इसमें क्वालिफाई हो, या फिर आपके पास कोई डीएसटी इंस्पायर फेलोशिप हो, या फिर आपने महाराष्ट्र सेट एग्जाम क्वालिफाई किया हो। ठीक है, तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो गया। दो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसमें, मास्टर्स इन लाइफ साइंस, उसके बाद कोई एक नेशनल लेवल का एग्जाम क्वालिफाई होना चाहिए। अब इसमें बात कर लेते हैं और डिटेल्स के बारे में। एज लिमिट, तो एज लिमिट में इन्होंने बोला है कि 28 इयर्स होना चाहिए अप टू 30 अप्रैल 2024। कौन कौन से? जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी। और इसमें अगर आप, अ, S C, S T, P W या वुमेन कैंडिडेट्स हैं तो आपके पास 5 ईयर का रिलैक्सेशन होगा, 33 इयर्स का एज होगा। और इन केस ओबीसी है तो आपके पास 3 इयर्स का रिलैक्सेशन होगा, 31 इयर्स तक आप अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है तो इन्होंने लिंक दे रखा है, इस लिंक पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। आप बात करते हैं एप्लीकेशन फीस की, तो जो भी जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स होंगे उनकी फीस होगी 300, और इसमें जो भी एससी, एसटी, पीडब्ल्यू और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट होंगे उनके लिए कोई फीस नहीं लगेगी। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, जितने भी जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स होंगे उनकी, अ, एडमिशन फीस 300 होगी, एप्लीकेशन फीस, और जो भी एससी, एसटी, पीडब्ल्यू या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए कोई फीस नहीं लगेगी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं फेलोशिप के। तो जैसा कि मैंने पहले बताया फेलोशिप का, तो जो दे-, जिनके पास जेआरएफ हो तो अपनी फंडिंग एजेंसी से फेलोशिप अवेल कर सकते हैं। उसके बाद जिनके पास फेलोशिप नहीं है उनको इंस्टीट्यूट फेलोशिप मिलेगी 8000 after successful completion of course work और पीएचडी प्रपोजल प्रेजेंटेशन। के ध्यान रखिएगा कब फेलोशिप मिलेगी, जिनके पास फेलोशिप नहीं इंस्टीट्यूट फेलोशिप, तो पहले आप कोर्स वर्क कंप्लीट करेंगे और एक पीएचडी का प्रपोजल प्रेजेंटेशन देंगे, उसके बाद मिलेगी, वो भी सिर्फ 2 इयर्स के लिए। और फिर वो बोलते हैं कि आप इंक्रीज करते हैं फेलोशिप अवेल करिए। नेक्स्ट आपको वुमेन कैंडिडेट्स के लिए, अ, हॉस्टल भी मिलेगा। बात कर लेते हैं डेट्स के बारे में। तो डेट्स, इसका एप्लीकेशन फॉर्म 25 अप्रैल से स्टार्ट हो चुका है, लास्ट डेट फिल करने की 24 में। और जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनकी लिस्ट जो है, अ, वेबसाइट पर आ जाएगी और वेबसाइट के थ्रू डेट ऑफ इंटरव्यू बता दिया जाएगा। इसमें कोई रिटन टेस्ट नहीं है। ठीक है, तो इस समरी में फिर से बता दे रहा हूं, इसमें MSc in life science students eligible हैं अप्लाई करने के लिए। साथ साथ कोई भी नेशनल लेवल एग्जाम क्वालिफाई होना चाहिए। अगर आपके पास जेआरएफ है तो आपको आपकी फेलोशिप आपकी फंडिंग एजेंसी से मिलेगी, और जेआरएफ नहीं है तो इंस्टीट्यूट फेलोशिप मिलेगी कोर्स वर्क के बाद 8000 रुपीज। सो इसके बाद भी अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम उसे जरूर रिजॉल्व करेंगे। और इस वीडियो का आप मैक्सिमम स्टूडेंट के साथ शेयर करिए ताकि उस, इस अपॉर्चुनिटी का वो बेनिफिट उठा सके। So thank you, bye bye.